स्वागत है दोस्तों आप सभी का Kirtiman Future classes में। दोस्तों इस वीडियो में bahupad ka bhag करना सीखेंगे, तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन है दोस्तों three x square plus five x minus आठ, यह एक बहुपद है। इस बहुपद में भाग करना है दूसरे बहुपद यानी यक्स प्लस दो से। देखिए दोस्तों बहुपद three x square plus five x minus आठ में पहला पद क्या है, तो तीन यक्स स्क्वायर है, ठीक है। और जिससे भाग करना है यानी यक्स प्लस दो में पहला पद क्या है, यक्स है। तो दोस्तों यक्स में हम किसका गुणा करें कि पहला पद यानी तीन यक्स स्क्वायर बन जाए, ठीक है। हमें किसी न किसी प्रकार तीन यक्स स्क्वायर बनाना है, यानी यह पहला पद बनाना है। इस पहले पद यानी यक्स में हम ऐसा क्या गुणा करें कि तीन यक्स स्क्वायर बन जाए। तो इसके लिए दोस्तों आप क्या करेंगे, तीन यक्स स्क्वायर में इस पहले पद यानी यक्स से भाग कर देंगे, ठीक है। तो तीन यक्स स्क्वायर में आप पहले पद यानी यक्स से भाग करेंगे, ठीक है। तीन यक्स स्क्वायर का मतलब क्या होगा, तीन गुणे यक्स गुणे यक्स होगा, ठीक है। यक्स में यक्स का गुणा करेंगे यक्स स्क्वायर हो जाएगा बटे यक्स हो गया। देखिए यक्स से यक्स कैंसिल हो गया, क्या मिला, तीन यक्स हो गया, ठीक है। कहने का मतलब यही है कि यक्स में अगर हम तीन यक्स से गुणा कर देंगे तो तीन यक्स स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। तो तीन यक्स को हम यहाँ लिखेंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस तीन यक्स का गुणा एक बार यक्स में करेंगे, प्लस का चिन्ह लगाकर एक बार दो में करेंगे। तो तीन यक्स का गुणा यक्स में करेंगे तो क्या मिलेगा, तीन यक्स स्क्वायर मिलेगा। प्लस है तो प्लस का चिन्ह लगाएंगे। तीन यक्स का गुणा दो में करेंगे तो तीन दूना छः यक्स हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों भाग में क्या होता है, घटाया जाता है। देखिए तीन यक्स स्क्वायर के आगे कौन सा चिन्ह है, कोई चिन्ह नहीं है तो प्लस का चिन्ह है। जैसे थ्री एक्स है, इसके आगे कोई चिन्ह नहीं है तो प्लस का चिन्ह छुपा हुआ है। तो देखिए दोस्तों इसके आगे क्या है, प्लस का चिन्ह है। देखिए दोस्तों भाग में क्या होता है, भाग में घटाया जाता है, ठीक है। तो प्लस का चिन्ह होगा तो माइनस का चिन्ह हो जाएगा, ठीक है, चिन्ह बदल जाएगा। अगर प्लस का चिन्ह होगा तो माइनस होगा, प्लस का चिन्ह होगा तो माइनस होगा। अगर यहीं प्लस की जगह पर माइनस रहा होता तब यहाँ प्लस हो जाता, चिन्ह बदल जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों तीन यक्स स्क्वायर हो गया, माइनस का तीन यक्स स्क्वायर। अब इस प्लस के चिन्ह से हमें कोई मतलब नहीं है, जो नया चिन्ह बनेगा इस चिन्ह से हमें मतलब है। तो तीन यक्स स्क्वायर में से हम घटा देंगे, माइनस करेंगे तीन यक्स स्क्वायर तो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ जीरो आएगा, जीरो लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखिए दोस्तों यहाँ क्या है, प्लस का पाँच यक्स और माइनस का छः यक्स, प्लस के चिन्ह से कोई मतलब नहीं है, प्लस का पाँच यक्स और माइनस का छः यक्स क्या होगा दोस्तों, प्लस का पाँच यक्स और माइनस का छः यक्स क्या हो जाएगा, तो पाँच यक्स में से हम छः यक्स घटाएंगे तो क्या मिलेगा, माइनस का यक्स मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों इसकी जगह पर क्या हो जाएगा, तो इसकी जगह पर माइनस का यक्स हो जाएगा और अगला पद उतारेंगे तो माइनस आठ हो जाएगा। दोस्तों यहाँ जो चिन्ह होगा, ठीक है, यहाँ जो चिन्ह होगा, यहाँ माइनस का चिन्ह है तो यहाँ हम माइनस का चिन्ह लिखेंगे, यहाँ जो चिन्ह होगा वही चिन्ह हम यहाँ लिखेंगे।
दोस्तों यक्स में हम क्या गुणा करें कि यक्स बन जाए, ठीक है, यहाँ जो होगा वह बन जाना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस पहले वाले पद में इस पहले वाले पद यानी यक्स से भाग करेंगे तो यक्स से यक्स कैंसिल, क्या मिलेगा, एक मिलेगा। अगर दोस्तों हम यक्स में एक से गुणा कर दें तो यक्स बन जाएगा, ठीक है। हमें यह पहला वाला पद बनाना होता है किसी प्रकार, तो हम यहाँ एक लिख देंगे। देखिए दोस्तों चिन्ह सहित अब इसमें गुणा करेंगे तो माइनस का गुणा यक्स के आगे प्लस है तो माइनस का गुणा प्लस में करेंगे तो दोस्तों माइनस हो जाएगा। एक का गुणा यक्स में करेंगे तो यक्स हो जाएगा, माइनस का गुणा प्लस में करेंगे तो माइनस हो जाएगा, एक का गुणा दो में करेंगे तो दो हो जाएगा। दोस्तों भाग में घटाया जाता है तो चिन्ह बदल जाएगा। देखिए यहाँ माइनस का चिन्ह है तो प्लस में हो जाएगा, अगर प्लस का चिन्ह होगा तो माइनस हो जाएगा, माइनस का चिन्ह होगा तो प्लस का चिन्ह हो जाएगा। यहाँ माइनस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह हो जाएगा। माइनस का यक्स और प्लस का यक्स, नए चिन्ह से मतलब है ये जो प्लस का चिन्ह है, तो माइनस का यक्स और प्लस का यक्स मिलके कैंसिल हो जाएगा, यानी माइनस यक्स प्लस यक्स घट करके जीरो आ जाएगा। तो यहाँ जीरो हो जाए, जीरो लिखे या ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो क्या बच गया दोस्तों, माइनस आठ प्लस दो। इस माइनस से हमें कोई मतलब नहीं है, ये जो नया चिन्ह बनेगा इस चिन्ह से हमें मतलब है। तो दोस्तों क्या होगा, देखिए माइनस आठ प्लस दो, तो माइनस आठ प्लस दो क्या हो जाएगा, तो माइनस का छः हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ क्या आएगा, माइनस छः आएगा, और यही दोस्तों क्या होगा, शेषफल होगा, और यह दोस्तों क्या होगा, भागफल होगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप एकदम आसानी से समझ गए होंगे। इस तरीके से आप सॉल्व करेंगे तो एकदम सिंपल तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए दोस्तों एक क्वेश्चन और देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों पाँच यक्स स्क्वायर माइनस तीन यक्स माइनस सात में भाग करना है यक्स माइनस तीन से। दोस्तों हमें यह पहला पद किसी न किसी प्रकार बनाना होगा फाइव एक्स स्क्वायर। यक्स में हम किसका गुणा करें कि फाइव एक्स स्क्वायर हो जाए, तो उसके लिए दोस्तों आप क्या करेंगे, पाँच यक्स स्क्वायर में भाग कर देंगे, यानी इस पहले पद में इस पहले पद यानी यक्स से भाग कर देंगे, ठीक है। यक्स स्क्वायर है तो यक्स से एक यक्स कैंसिल हो जाएगा, क्या मिलेगा, फाइव एक्स मिलेगा, ठीक है। तो जो फाइव एक्स आएगा उसको हम यहाँ लिख देंगे, ठीक है। जो यहाँ लिखेंगे इसका गुणा एक बार यक्स में करेंगे तो पाँच यक्स का गुणा यक्स में करेंगे तो पाँच यक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे, पाँच यक्स का गुणा तीन में करेंगे तो पाँच तिहाई पंद्रह यक्स हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों भाग में क्या होता है, घटाया जाता है, तो देखिए पाँच यक्स स्क्वायर के आगे प्लस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह में बदल जाएगा, यहाँ माइनस का चिन्ह है तो प्लस के चिन्ह में बदल जाएगा, चिन्ह परिवर्तित हो जाएगा। अगर प्लस का चिन्ह होगा तो माइनस हो जाएगा, माइनस का चिन्ह होगा तो प्लस हो जाएगा। देखिए दोस्तों पाँच यक्स स्क्वायर के आगे प्लस का है, ठीक है, प्लस चिन्ह है, तो पाँच यक्स स्क्वायर में से हम माइनस करेंगे पाँच यक्स स्क्वायर, जो नया चिन्ह बनेगा इस चिन्ह से हमें मतलब है, इस प्लस और इस माइनस से हमें कोई मतलब नहीं है। जो नया चिन्ह बन-, बनेगा इस चिन्ह से हमें केवल मतलब है। तो पाँच एक्स स्क्वायर में से हम पाँच एक्स स्क्वायर घटाएंगे तो कैंसिल हो जाएगा और यहाँ जीरो आएगा। जीरो लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ क्या है, माइनस थ्री एक्स है और यहाँ क्या है, प्लस का पंद्रह एक्स है, ठीक है। माइनस का थ्री एक्स और यहाँ नया चिन्ह से मतलब है प्लस का पंद्रह एक्स, ठीक है। तो तीन एक्स में हम पंद्रह एक्स को जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा, बारह एक्स मिलेगा, ठीक है। तो हम यहाँ बारह एक्स लिख देंगे और अगला पद उतारेंगे तो माइनस सात है। देखिए दोस्तों बारह एक्स के आगे चिन्ह कौन सा है, प्लस का। यहाँ जो चिन्ह होगा वही चिन्ह हम यहाँ लिख देंगे। यहाँ प्लस का चिन्ह है तो यहाँ प्लस का चिन्ह लिख देंगे। दोस्तों यक्स में हम किसका गुणा करें कि यह पहला पद यानी बारह यक्स बन जाए, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों आप क्या करेंगे, इस बारह यक्स में यक्स से भाग कर देंगे, ठीक है। बारह यक्स में यक्स से भाग करेंगे तो यक्स से यक्स कैंसिल हो जाएगा, क्या मिलेगा, बारह मिलेगा, ठीक है। यक्स में अगर हम बारह से गुणा कर देंगे तो बारह यक्स मिल जाएगा। तो बारह को हम यहाँ लिखेंगे, यहाँ जिस जो लिखेंगे, ठीक है, यहाँ जो लिखेंगे इसका गुणा यक्स में करेंगे और यहाँ जो होगा इसमें करेंगे। तो प्लस का गुणा इसके आगे प्लस है तो प्लस का गुणा प्लस में करेंगे तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। बारह का गुणा यक्स में करेंगे तो बारह यक्स हो जाएगा, प्लस का गुणा माइनस में करेंगे तो माइनस हो जाएगा, बारह का गुणा तीन में करेंगे तो बारह तिहाई छत्तीस हो जाएगा। भाग में घटाया जाता है तो प्लस का चिन्ह माइनस हो जाएगा, माइनस का चिन्ह प्लस हो जाएगा, चिन्ह बदल जाएगा। यहाँ प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा। तो प्लस का बारह यक्स में से हम माइनस करेंगे, नए चिन्ह से मतलब होगा, यानी यहाँ जो माइनस होगा इस चिन्ह से मतलब होगा, इस प्लस के चिन्ह से हमें कोई मतलब नहीं होगा। तो बारह एक्स में से हम बारह एक्स घटाएंगे तो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब क्या बच गया, माइनस सात प्लस यहाँ जो प्लस है इस चिन्ह से मतलब है प्लस का छत्तीस हो गया। तो छत्तीस में से हम सात का घटा देंगे, ठीक है। तो छत्तीस में से हम सात घटाएंगे तो क्या मिलेगा दोस्तों हमें, तो सोलह में से सात गए नौ मिलेगा और यहाँ उनतीस हो जाएगा, ठीक है। यानी यहाँ से दोस्तों शेषफल क्या आएगा, उनतीस आ जाएगा, ठीक है। माइनस सात प्लस छत्तीस क्या होगा, तो उनतीस होगा और यही दोस्तों क्या हो जाएगा, शेषफल हो जाएगा और यह दोस्तों क्या होगा, भागफल होगा। उम्मीद करते हैं आप आसानी से समझ गए होंगे। एक क्वेश्चन हम आपको देते हैं, उसे सॉल्व करके उसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक है। चार एक्स, यक्स माइनस चार से भाग करना है, three x square minus five x plus four में, इसे आप सॉल्व करिएगा और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर ज़रूर सेलेक्ट करिएगा, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक एकदम आसानी से पहुंच जाए।